अभी तक हमने इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट खत्म कर लिया है, जिस पार्ट में हमने देखा कि e-business क्या होता है, उसके क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है, क्या क्या बेनिफिट होते हैं, वो traditional business से कैसे डिफर करता है, क्या रिसोर्सेज चाहिए, ये सब हमने फर्स्ट पार्ट में देख लिया। अब चालू करते हैं चैप्टर का सेकेंड पार्ट, जहां पे हम पढ़ने वाले हैं outsourcing के बारे में। सबसे पहले ये समझते हैं कि outsourcing का मतलब क्या होता है। अब कोई और कंपनी का एग्जाम्पल देखिए, अगर मैं आपको समझाऊं उससे अच्छा मैं Virtual E का एग्जाम्पल लेता हूं। Let's say कि हम Virtual E की बात करते हैं और Virtual E के टीचर्स की या फिर फाउंडर्स की बात करते हैं, तो हम सब ओरिजिनली टीचर्स हैं। हमें मार्केटिंग नहीं आती, हमें सॉफ्टवेयर बनाना नहीं आता, हमें शायद हमारे अकाउंट संभालने नहीं आते, हमें अकाउंटिंग पढ़ाना आता है, बट शायद हम पूरे Virtual E का अकाउंट मैनेज नहीं कर सकते हैं। तो हमने क्या सोचा, हमने सोचा कि let's say कि हम सिर्फ हमारे मेन काम पे ध्यान देते हैं, जो हमें आता है, that is teaching, ठीक है। तो हमने क्या डिसाइड किया कि हम सिर्फ पढ़ाएंगे। तो क्वेश्चन ये उठता है कि फिर मार्केटिंग कौन करेगा, अकाउंट्स कौन संभालेगा, ये सारी चीजें कौन देखेगा। तो हमने डिसाइड किया कि चलो इसके लिए हमारे ही जैसा कोई एक्सपर्ट हायर करते हैं। हम पढ़ाने में एक्सपर्ट हैं तो इस दुनिया में कोई ना कोई आदमी ऐसा भी होगा जो शायद अकाउंट्स में एक्सपर्ट है, कोई ऐसा भी होगा जो शायद मार्केटिंग में एक्सपर्ट है। तो हमने क्या सोचा कि instead of doing all the work by ourselves, हम अपना मेन काम अपने पास में रखते हैं, बाकी काम जो हमें नहीं आता है वो हम किसी और को दे देते हैं। तो जब आप अपना नॉन कोर बिजनेस एक्टिविटी किसी और को देते हो, नॉन कोर मतलब क्या हुआ, ऐसी चीज जो आपके लिए जरूरी नहीं है, बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है। जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूं, Virtual E में मेन चीज क्या है, पढ़ाना। अगर हमारा पढ़ाया हुआ आपको समझ में नहीं आएगा तो हम कितनी भी मार्केटिंग कर ले कोई फायदा नहीं है, सिंपल लॉजिक है। तो हमारे लिए मार्केटिंग एक नॉन कोर एक्टिविटी हो गई, पढ़ाना हमारे लिए एक कोर एक्टिविटी हो गई। तो हमने क्या किया, हमने हमारी नॉन कोर बिजनेस एक्टिविटीज किसी थर्ड पार्टी यानी किसी बाहर के बंदे को दे दी। अब ऐसे ही किसी को भी दे देंगे क्या? नहीं देंगे। वो जो थर्ड पार्टी यानी वो जो बाहर का बंदा है वो मार्केटिंग में या फिर अकाउंटेंसी में एक्सपर्ट होगा। तो इससे क्या हुआ, हमने हमारे काम पे ध्यान दिया, that is हमें पढ़ाना आता है तो हम पढ़ा रहे हैं बिना चिंता के। हमें मार्केटिंग के लिए पोस्ट नहीं बनाना है, हमारे हमारे अकाउंट्स नहीं संभालने हैं, हमें सिर्फ पढ़ाना है तो हम पढ़ा रहे हैं। उनका काम क्या है, मार्केटिंग टीम का काम है कि वो मार्केटिंग संभालेंगे। वेबसाइट डेवलपमेंट टीम का क्या काम है कि वो वेबसाइट डेवलप करेंगे। हमें उस चीज की चिंता लेने की जरूरत नहीं है। तो ये सिंपल कंसेप्ट को हम बोलते हैं outsourcing. देखो BPO that is business process outsourcing, नाम याद रखना, bpo का फुल फॉर्म होता है business process outsourcing, refers to getting a business task accomplished through an outside agency. यानी जब हम हमारा काम, बिजनेस का काम, घर का काम नहीं, जब हम हमारे बिजनेस का काम किसी थर्ड पार्टी या फिर कोई आउटसाइड एजेंसी से कराते हैं तो उसे हम बोलते हैं BPO, that is business process outsourcing. ठीक है, Earlier, companies used to hire outside agencies to perform tasks which used to come up occasionally. पहले के लोग क्या करते थे? जनरली थोड़े मोटे काम, जो ऐसे काम जो कभी-कभी आते हैं, ऐसे काम बाहर वालों से कराते थे। बट आजकल क्या हो गया, आजकल हम जनरली एक पूरी की पूरी टीम को ही हायर कर लेते हैं, क्योंकि मार्केटिंग की बात करते हैं, कितने सारे पोस्ट बनाने होते हैं, कभी महात्मा गांधी जयंती का पोस्ट है, कभी इंडिपेंडेंस का पोस्ट है, कभी रिपब्लिक डे का है, कभी दिवाली का है, न्यू ईयर का है, सो मैनी पोस्ट है ना। तो अब हम बार बार अलग अलग पोस्ट अलग अलग आदमी से तो बनवाएंगे नहीं, तो हमने क्या डिसाइड किया कि छोड़ो यार, बार बार अलग अलग आदमी को पकड़ो, इससे अच्छा हायर अ टीम। तो जब आप एक पूरी की पूरी टीम को हायर कर लेते हो या फिर आप अपना पूरा का पूरा काम उसको दे देते हो, तो उसको हम बोलेंगे bpo, that is outsourcing. The routine jobs were performed by the regular staff of the company. Now the trend has changed. The companies have started hiring outside agencies to perform routine jobs such as after sale services, maintaining books of accounts, etc. पहले के लोग क्या करते थे, खाली ओकेजनल काम के लिए बाहर के लोगों को बुलाते थे। बट आजकल ऐसा नहीं है। आजकल मैंने अभी अभी आपको क्या बताया कि हम पूरी की पूरी टीम को परमानेंटली हायर कर लेते हैं कि भाई जितने भी बिल होंगे वो अकाउंट्स की टीम संभालेगी, जितने भी पोस्ट बनाने हैं वो मार्केटिंग टीम संभालेगी। अब हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि अरे बोर्ड्स की डेट पास में आ रही है तो उससे रिलेटेड कोई पोस्ट बनाओ, या फिर लेट से कि चिल्ड्रंस डे आ रहा है, अब हम तो भूल गए पढ़ाने के चक्कर में, ठीक है, हमें तो टीचर्स डे याद रहता है, हमें चिल्ड्रंस डे थोड़ी याद रहेगा। तो वो काम किसका है, वो काम है मार्केटिंग टीम का, ठीक है। अब हमें उस चीज की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पहले क्या होता था, सिर्फ छोटे मोटे काम बाहर वालों को देते थे, आजकल ऐसा नहीं है। आजकल रेगुलर जॉब्स, जैसे अकाउंट्स की बात करते हैं, अब डेली आप लोग सब्सक्रिप्शन खरीदते हो तो डेली हमारे रेवेन्यू में कुछ ना कुछ आएगा, हमारे डेली कुछ एक्सपेंसेस भी होंगे। तो अगर हम ये काम करने लग जाए, इतना पैसा आया इतना पैसा गया, तो हम पढ़ाएंगे कब, ये पीपीटीज कब बनाएंगे, आपके डाउट्स कब सॉल्व करेंगे, पॉसिबल ही नहीं है। तो हम क्या करते हैं, हम अकाउंटेंसी की पूरी एक टीम को हायर कर लेते हैं। तो ये हमारा एक कोर एक्टिविटी है, ठीक है। ऐसा नहीं बोलूंगा कि ये टोटली नॉन कोर है, बिना अकाउंट संभाले कोई भी कंपनी नहीं चल सकती, लेकिन हमने क्या किया, ये एक कोर एक्टिविटी है, मेरी एक रूटीन जॉब है, फिर भी मैंने इसको आउटसोर्स कर दिया। क्यों? क्योंकि ट्रेंड बदल रहा है। अब देखते हैं what are the features of outsourcing. First is BPO involves contracting out. मतलब ही क्या है, बाहर वाले से काम कराना। तो bpo का पहला फीचर क्या हुआ, outsourcing का पहला फीचर हुआ कि bpo इन्वॉल्व्स कॉन्ट्रैक्टिंग आउट, यानी outsourcing में आप अपना काम बाहर वाले को देते हो। मतलब पहले वो बंदा आपकी टीम में नहीं था, बट जैसे जैसे आपको लगने लगा कि यार ये काम मेरे से नहीं हो रहा है या फिर काम बहुत ज्यादा हो रहा है, मेंटल प्रेशर बहुत बढ़ रहा है, तो आपने क्या किया, आपने अपना काम उठा के किसी बाहर वाले को दे दिया। अब जस्ट इमेजिन करो कि हम हमारा ऐप किसी और से डेवलप कराते हैं, ऐप तो हमारा ही है, काम हमारा ही है, बट हमने क्या किया, अपना काम किसी और को दे दिया। क्यों दिया? क्योंकि वो बंदा अपने काम में एक्सपर्ट होगा, हम हमारे काम में एक्सपर्ट है, तो दोनों ही काम हमारे बहुत अच्छे से हो जाएंगे। सिंपल। तो bpo का पहला फीचर क्या होता है? It involves contracting out. Second, generally non core business activities are outsourced. मैंने आपको क्या बोला कि जनरली हम हमारा कम इंपॉर्टेंट काम जो होता है वो किसी का आउटसोर्स करते हैं। जैसे कि एग्जांपल देता हूं, ये लाइट्स हैं, कैमरास है, ये स्क्रीन है इतनी बड़ी, अगर इनमें से कोई भी एक चीज़ खराब हो जाती है तो अब हम तो ठीक करने बैठेंगे नहीं, एक मेंटेनेंस टीम है वो ध्यान रखती है इन सब चीज़ों का। ये एक नॉन कोर एक्टिविटी है। मैं ये नहीं बोलूंगा कि इन सब चीज़ों के बिना हमारा काम चल सकता है, नहीं चल सकता, बट ये चीज़ें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट पढ़ाना है। ठीक है, तो जनरली हम क्या चीज़ें आउटसोर्स करते हैं? Non core business activities. Non core का मतलब होता है लेस इंपॉर्टेंट। एंड थर्ड होता है processes may be outsource to a captive unit और अ थर्ड पार्टी। ठीक है, जनरली हमारे बिजनेस में जो प्रोसेस होते हैं वो हम दो, दो तरीके से आउटसोर्स कर सकते हैं। फर्स्ट is captive unit और अ थर्ड पार्टी। अब कैप्टिव यूनिट और थर्ड पार्टी में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। जनरली अगर आप देखोगे तो लोग ये वाले पॉइंट समझाते भी नहीं है because it is a little difficult to understand. ठीक है, कैप्टिव यूनिट का क्या मतलब होता है? आपने अलग से एक पूरी यूनिट बना दी। ये हमारे साथ में हुआ था। ठीक है, पहले हम क्या करते थे, हम लेक्चर जब रिकॉर्ड करते थे तब हमने खुद ने करना शुरू किया था। Then we realised it is very difficult. फिर हमने क्या किया, हमने एक टीम को कॉन्ट्रैक्ट दिया था कि सर आप छः महीने के लिए आओ और इतनी सारे लेक्चर्स हमारे रिकॉर्ड कर दो। बट then we realised कि टीचिंग तो एंडलेस होती है, आज ये पढ़ाओ, कल केस स्टडीज रिकॉर्ड करो, सैम्पल पेपर सॉल्व करो, डू सो मेनी थिंग्स। तो हमने क्या किया, फिर हमने वो टीम को बोला कि सर आप परमानेंटली हमारे टीम के मेंबर बन जाओ। तो हमने क्या किया, हमने एक यूनिट चालू कर दी हमारे ही ऑर्गेनाइजेशन में, हमने एक अलग डिपार्टमेंट चालू कर दिया जिसको हमने नाम दिया प्रोडक्शन डिपार्टमेंट या फिर प्रोडक्शन टीम। अब वो टीम क्या करती है, हमारे लिए 24 आवर्स अवेलेबल है। ठीक है, हम उनको बोलते हैं आज ये रिकॉर्ड करना है, ठीक है चलो रिकॉर्ड करते हैं। हम ये बोलते हैं कि ये लेक्चर वापस रिकॉर्ड करना पड़ेगा, ये इसमें कोई मिस्टेक हो गई है, ठीक है वापस रिकॉर्ड करते हैं। ये एडिटिंग करनी पड़ेगी, ओके एडिटिंग कर देते हैं। तो ये क्या हुआ, ये कैप्टिव यूनिट है, यानी ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन में ही एक छोटा सा पार्ट है। जनरली याद रखना, कैप्टिव यूनिट एक ऑर्गेनाइजेशन से ज्यादा ऑर्गेनाइजेशंस के काम नहीं करती है। That means now if our production team is working for Virtual E, तो वो और किसी के लिए काम नहीं करेगी। रीजन क्या है, क्योंकि वो परमानेंट हो गए हैं, फर्स्ट थिंग। दूसरी चीज जो आपको याद रखने की जरूरत है वो ये है कि कैप्टिव यूनिट जो ऑर्गेनाइजेशन में बैठी होती है, जैसे हमारी प्रोडक्शन टीम Virtual E के ऑफिस में बैठी है, तो ये जो टीम है, दैट इज ये जो प्रोडक्शन टीम है, ये Virtual E ने ही क्रिएट करी है। ये पहले से एक टीम नहीं थी, दे वर फ्रीलांसर्स जो बाहर के लिए काम करते थे। बट नाउ जब हमको लगा कि हमारा काम बहुत ज़्यादा हो गया है तो हमने क्या किया, एक अलग से यूनिट प्रिपेयर कर दिया। तो इसे हम बोलते हैं कैप्टिव यूनिट। जब आप इन हाउस टीम को हायर कर लेते हो तो उसको हम बोलेंगे कैप्टिव यूनिट। याद रखना, कैप्टिव यूनिट जनरली एक ऑर्गेनाइजेशन से ज़्यादा का काम नहीं करती है। सिंपल। नेक्स्ट होता है थर्ड पार्टी। अब लेट्स से कि आपका बजट नहीं है कि आपको पूरी इन हाउस टीम बैठानी है, तो आप क्या करोगे, आप कोई आउटसाइड एजेंसी को काम दे दोगे। थर्ड पार्टी मतलब क्या होता है, आउटसाइड यूनिट, ऐसा यूनिट जो आपके ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा नहीं है। सिंपल। अब थर्ड पार्टी में भी दो टाइप होते हैं, first is horizontals and second is verticals. अब हॉरिजॉन्टल का मतलब आई थिंक आपको पता है, ऐसे सोया हुआ जो होता है दैट इज हॉरिजॉन्टल, और वर्टिकल मतलब ऐसे जो स्ट्रेट खड़ा होता है उसको हम बोलते हैं वर्टिकल। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि what is the difference between horizontal and vertical. Let's say this was a horizontal, uh, third party unit, और ये यूनिट का नाम था let's say marketing, marketing unit थी ये। मतलब इन्हें अपने लाइन में सारा काम आता है। लेट्स से पोस्ट बनाने की बात हो गई, या फिर वीडियोस बनाने की बात हो गई, जीआईएफ बनाने की बात हो गई, प्रमोशन की बात हो गई, इन्हें मार्केटिंग में सारा काम आता है। मतलब ये अपने लेवल पे सब काम जानते हैं। Let's say this is a level, वो अपने लेवल पे मार्केटिंग के लेवल पे वो सारा का सारा काम जानते हैं, तो इसे हम बोलेंगे हॉरिजॉन्टल। वहीं पे वर्टिकल क्या होता है, दिस इज वर्टिकल। और वर्टिकल में आपको भी पता है जो ज्यादा ऊपर होता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जो नीचे होता है वो कम इंपॉर्टेंट होता है। तो वर्टिकल थर्ड पार्टी का क्या मतलब होता है, ऐसी पार्टी जिसे नॉन कोर बिजनेस एक्टिविटी से लेके कोर बिजनेस एक्टिविटी सब कुछ आती हो। ये आपका एक ऐसा फ्रेंड होता है जो ऑलराउंडर होता है। जैसे इंडियन क्रिकेट टीम में हमारे युवराज सिंह थे, ही वॉज एन ऑलराउंडर। तो ये जो वर्टिकल टीम होती है ये ऑलराउंडर टीम होती है, ये नॉन कोर एक्टिविटीज से लेके कोर एक्टिविटीज तक सब कुछ कर सकते हैं। समझ में आया? तो outsourcing के तीन Features क्या थे? Generally bpo involves contracting out, generally non core business activities are outsourced, and third process may be outsourced to a captive unit और अ थर्ड पार्टी। थर्ड पार्टी में हमने दो टाइप पढ़े, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल। अब चलते हैं Next Video पे, जहां पे हम बात करने वाले हैं about the advantages of outsourcing.